कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी ने शनिवार को दूसरे दिन यूपी में अपनी न्याय यात्रा की शुरुआत की और पीएम मोदी के संसदीय क्षेत्र बनारस में एंट्री ली। काशी में राहुल गांधी की इस यात्रा में काफी भीड़ नजर आई। बड़ी संख्या में कांग्रेस समर्थक यहां पहुंचे थे। वाराणसी में उन्होंने सबसे पहले बाबा विश्वनाथ के दरबार में हाजिरी लगाई। इसके बाद आगे की यात्रा को बढ़ाया। इस दौरान राहुल की यात्रा काशी की उन गलियों तक गई जहां आज तक गांधी परिवार नहीं गया। यूपी में न्याय यात्रा के दूसरे दिन राहुल गांधी ने बाबा विश्वनाथ के दरबार में चौथी बार हाजिरी लगाई। राहुल सुबह तकरीबन नौ बजकर पैंतालीस मिनट पर चंदौली से निकले, जिसके बाद वो गोदौलिया चौराहे पर पहुंचे, जहां उन्होंने लोगों को संबोधित किया। इसके बाद वो आगे की ओर बढ़ गए। इस दौरान उनके साथ कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय राय समेत कई नेता दिखाई दिए। राहुल गांधी को सुनने के लिए बड़ी संख्या में कांग्रेस कार्यकर्ता भी मौजूद रहे। वाराणसी के गोदौलिया चौराहे पर काफी भीड़ मौजूद थी। सियासी जानकारों के मुताबिक कांग्रेस की ये यात्रा गोदौलिया से रथ यात्रा रूट पर आज तक कभी गांधी परिवार का कोई सदस्य नहीं पहुंचा है। उनका कहना है कि ये पहली बार है जब यहां पर कोई कांग्रेस नेता राजनीतिक यात्रा करेगा। राहुल से पहले पंडित जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी और राजीव गांधी समेत किसी भी नेता ने वाराणसी में इस रूट पर कोई राजनीतिक यात्रा नहीं की है। उधर अमेठी, रायबरेली और लखनऊ के मार्ग पर यात्रा की तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा चुका है। यात्रा कानपुर में 21 फरवरी को रुकेगी। इसके बाद 24 फरवरी को यात्रा मुरादाबाद से फिर शुरू होगी और अमरोहा, संभल, अलीगढ़, हाथरस, आगरा होकर राजस्थान जाएगी। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष ने बताया कि राहुल गांधी की इस यात्रा का असर पूरे देश में होगा। यात्रा में लोग अपने आप जुड़ रहे हैं। इस यात्रा को शुरू हुए 35 दिन हो चुके हैं।
इस देश की मैं आपको शक्ति बताना चाहता हूं। जैसे अभी मैं यहां आया, मंदिर में मैंने मत्था टेका, गंगा जी का प्रणाम करने आया हूं मैं। उसके सामने, गंगा जी के सामने मैं यहां अहंकार से नहीं आया हूं। मैं सिर झुका के, सिर नीचे झुका के ऐसे मैं गंगा जी के सामने आया हूं। वैसे ही वैसे ही जब मैं Bharat Jodo Yatra में चल रहा था, मैं सिर झुका के जो भी मेरे सामने आता था, मैंने अपनी टीम को कह दिया, आप इनसे पूछिए। Bharat Jodo Yatra से पहले इन्होंने मुझे पूछा, राहुल जी हमें करना क्या है? मैंने मैंने उनको कहा, देखो यात्रा में बहुत सारे लोग मुझे मिलने आएंगे, गरीब लोग आएंगे, अमीर लोग आएंगे, सब के सब लोग आएंगे, सब बोलेंगे। जो भी आएगा उसे ऐसा लगना चाहिए कि मैं अपने घर आया हूं, अपने भाई से मिलने आया हूं, और प्यार से उसको अंदर उसकी मुलाकात होनी चाहिए और प्यार से वो बाहर जाए।